Hello guys, TDM tournament round दो का ये छेवा मैच है, जो है SMD warriors और Defaulter के बीच। तो देखते हैं कि कौन सी टीम इस मैच को जीतेगी। जीतना ही काफ़ी नहीं है, क्योंकि अगर आप पहले मैचेस में अच्छे खेले हो तो तभी नेक्स्ट मैचेस खेल पाओगे, क्योंकि हमने पॉइंट्स रखा है, जिसके पॉइंट्स अच्छे होंगे वही नेक्स्ट राउंड में जाएगी। तो देखते हैं। Defaulter की टीम और ये SMD warriors पहले जीती हुई टीमें हैं। फ्लूट बहुत अच्छे खेलते हैं, फ्लूट जियोन, लेकिन SMD warrior बहुत अच्छा खेली है। चार पॉइंट ले लिया उन्होंने और Defaulter का एक ही है। क्या खेल रही है SMD warriors? पाँच पॉइंट की लीड है इनके पास। सात पॉइंट की लीड कर दिया यहाँ पर SMD warriors ने। Defaulter की टीम पिछड़ती जा रही है पॉइंटों से। बहुत अच्छा खेल रहे हैं Defaulter की टीम भी। क्या कवर दिया है रईस ने, और जियोन ने क्या नेट मारा है ड्यूरेक्स पर। वो जानते थे वो वहीं पर है। ग्यारह पॉइंट की लीड है यहाँ पर SMD warriors के पास। ड्यूरेक्स बहुत अच्छा खेल रहे हैं, पूरी टीम ने अच्छा खेली है, लेकिन ड्यूरेक्स ने किल भी बहुत अच्छे किए हैं, तो इसलिए वो अच्छा खेल रहे हैं। ड्यूरेक्स ने क्या स्क्वाड वाइप किया उनका, दस किल है यहाँ पर ड्यूरेक्स के, और उनकी टीम के जियोन ने किल करे हैं। ड्यूरेक्स घर में घुसकर मार रहे हैं उनको, Defaulter की टीम को। पंद्रह पॉइंट की लीड कर दी यहाँ पर SMD warriors ने।
Defaulter की टीम बहुत अच्छा खेलती है, लेकिन आज पता नहीं क्या हो गया उनको। तेरह किल है ड्यूरेक्स के अकेले के और तीस पॉइंट है उनकी टीम के। बहुत अच्छा खेल रही है यहाँ पर SMD वॉरियर्स की टीम। पंद्रह पॉइंट की लीड है अभी भी SMD वॉरियर्स के पास। सोल इमरान स्टन लेकर जा रहे हैं। Defaulter की टीम कुछ अच्छा खेल नहीं पाई, इसलिए इनको हारना पड़ सकता है यहाँ पर। और SMD वॉरियर्स की टीम बहुत ही ओपी खेली है। दस किल है जियोन के अकेले के और बाईस उनकी टीम के हैं। Defaulter ने अपने ही बंदे को मार दिया फ्लूइड जियोन को, और ये मैच जीत चुकी है SMD वॉरियर्स। तो मैं एक बार फिर से बता दूं कि ये जो नेक्स्ट राउंड में जो टीमें जाएंगी वो पॉइंट्स के हिसाब से जाएंगी। Thanks for watching.